Assalam o alaikum, welcome back to zoology forum. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है classhydrozoa. तो बेसिकली आज के टॉपिक में हम अ, तीन से चार चीज़ों की बात करेंगे। सबसे पहले introduction of class hydrozoa, second number पे characteristics of class hydrozoa and third number पे हम अ, जो है वो थ्री एनिमल्स को डिस्कस करेंगे अ, जो कि अ, हैं obelia, Gonionemus and the third one is hydra. तो हम वन बाय वन उनकी बात करेंगे, ठीक है। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं with introduction. Introduction. Hydrozoans are very small animals. ये सारे के मेजोरिटी ऑफ animals जो हैं ये हाइड्रोजोन्स जो हैं ये मेराइन होते हैं, जबकि इनमें कुछ फ्रेश वाटर animals भी पाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल hydra. ये सिर्फ एक जो बाकी जितने भी हम नाइडेरियंस देखेंगे वो सारे के सारे मेराइन होते हैं, लेकिन ये सिर्फ एक क्लास है ऐसी नाइडेरियंस के जिनमें फ्रेश वाटर animals भी पाए जाते हैं। मोस्टली हाइड्रोजोन जो हैं ये डिस्प्ले करते हैं alternation of generations. Alternation of generations means आपको पता है कि दो बॉडी फॉर्म्स होती हैं नाइडेरियंस की, एक medusa and the other one is polyp. तो medusa through sexual reproduction polyp produce करता है, जबकि पॉलिप जो है वो through asexual reproduction medusa produce करता है। Conversion of one body form into another body form, it is called the alternation of generation. So mostly hydrozoans जो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन्स, लेकिन कुछ में जो है वो मेड्यूसा स्टेज जो है वो लॉस्ट होता है, होता ही नहीं है, जबकि uh, दूसरे ऐसे होते हैं जिनमें पोलिप स्टेज भी होता है, मेड्यूसा भी होता है, लेकिन पोलिप जो होता है वो बहुत ही स्मॉल होते हैं। उसमें थ्री फीचर्स की बात करते हैं, characteristics की बात करते हैं जो कि हाइड्रोजोन्स को from the other cnidarians distinguish करते हैं। सबसे पहला जो है वो है nematocysts. Nematocysts are defensive और feeding structures which are present, which can be present in the gastrodermis और एपिडर्मिस, लेकिन हाइड्रोजोन्स के केस में ये सिर्फ और सिर्फ एपिडर्मिस से ओरिजिनेट करते हैं, उसी में ही पाए जाते हैं। गैमेट्स की बात करें तो गैमेट्स जो हैं वो गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में भी मौजूद हो सकते हैं, जबकि आउटसाइड ऑफ द बॉडी भी जा सकते हैं, लेकिन हाइड्रोजोन्स के केस में सिर्फ और सिर्फ ये are they are released outside of the body, और इसका मतलब है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन भी होती है। Mesoglea uh, is a jelly-like layer which is present between the epidermis and the gastrodermis. It is largely acellular in the case of hydrozoans. मतलब इनमें कोई भी सेलुलर स्ट्रक्चर जो कि डिफरेंट फंक्शंस के लिए मॉडिफाइड हो सकते हैं वो नहीं मौजूद होते। तो ये थे थ्री फीचर्स। अब हाइड्रोजोन्स की जनरल बात करें तो ज़्यादातर हाइड्रोजोन जो होती हैं they they have colonial polyps, मतलब ऐसे पॉलिप्स जो कि कॉलोनी बना के रहते हैं। अब कॉलोनी बना के रहते हैं तो उसमें उस कॉलोनी में डिफरेंट पॉलिप्स होंगे, ठीक है।
बहुत ज़्यादा जब पॉलिप्स होंगे, डिफरेंट इंडिविजुअल्स होंगे, इंडिविजुअल पॉलिप्स होंगे, ठीक है, तो इसका मतलब है उनके दरमियान जो है वो डिवीजन ऑफ लेबर भी ज़रूर होगी। डिवीजन ऑफ लेबर का मतलब है कि जो इंडिविजुअल पॉलिप्स फॉर एग्जांपल उस कॉलोनी में ट्वेंटी पॉलिप्स हैं, ठीक है, तो ट्वेंटी पॉलिप इंडिविजुअल जो है वो डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन के लिए मॉडिफाइड होंगे। फॉर एग्जांपल कोई फीडिंग के लिए, कोई जो है वो लोकोमोशन के लिए, कोई जो है डिफेंस के लिए, तो कोई जो है वो रिप्रोडक्शन के लिए। तो इस तरह से डिफरेंट पॉलिप्स जो होते हैं डिफरेंट फंक्शन के लिए उनका स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है। फर्स्ट एनिमल जो है उसका नाम है obelia. Obelia जो है it is a very common marine cnidarian, ठीक है। इसमें हम पहले इसको डिस्कस करने से पहले सब दो टर्म्स हैं, एक है गैस्ट्रोजॉइड और दूसरी है गोनोजॉइड। तो इन दोनों की पहले बात कर लेते हैं। What are these two terms. जैसे कि मैंने पहले बताया कि कॉलोनी होती है, ठीक है, तो ये for example it is a part of a colony, ये कॉलोनी का छोटा सा हिस्सा है, ठीक है। इसमें अब डिफरेंट पॉलिप्स पाए जाते हैं, इसमें थ्री टाइप्स ऑफ पॉलिप्स हैं, वन टू एंड थ्री। तो इस ये जो ये पॉलिप है इसका नाम है, जिसके ऊपर टेंटिकल्स है, इसका नाम है गैस्ट्रोजॉइड्स। अब वर्ड गैस्ट्रो से पता चल रहा है, गैस्ट्रो मीन्स स्टमक, तो इसका काम ये ऐसा पॉलिप है जिसका काम फीडिंग में होता है। जबकि सेकंड वन इज़ गोनोजॉइड। गोनोजॉइड ऐसे पॉलिप्स होते हैं जो कि रिप्रोडक्टिव पॉलिप होते हैं, सिर्फ और सिर्फ रिप्रोडक्शन का काम करते हैं, ठीक है। एंड थर्ड वन ये जो फर्स्ट पे है इसका नाम है डेक्टिलोजॉइड और ये डिफेंसिव पॉलिप होते हैं, ठीक है। तो इस तरह कॉलोनी में डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉलिप्स होते हैं जो कि डिफरेंट फंक्शंस के लिए स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है। तो गैस्ट्रोजॉइड और गोनोजॉइड की टर्म्स का हमें पता चल गया। अब प्लान्यूला अब obelia की बात करते हैं कि उनमें रिप्रोडक्शन जो होती है वो कैसे होती है, ठीक है। सबसे पहले क्या है, प्लान्यूला जो है वो develop into a feeding polyp. अब सबसे पहले यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे मेड्यूसा की आप शुरू, यहाँ से हम अगर शुरू करें तो यहाँ पे सिसाइल प्लान्यूला हो गया, ठीक है। यहाँ पे स्विमिंग था, planula is a free swimming larva जो कि मेड्यूसा की sexual reproduction से बना था, ठीक है। वो किसी सबस्ट्रेट के ऊपर अटैच हो गया और फिर जो है सबस्ट्रेट के साथ अटैच हो गया और सिसाइल बन गया। तो ये अब सिसाइल प्लान्यूला जो है it will give rise to gastrozoid, ठीक है। उसके बाद इसमें ये sexual reproduction होगी, मतलब बडिंग होगी इसी गैस्ट्रोजॉइड में, इसी प्लान्यूला लार्वा में, ठीक है। जब ये होगी तो बडिंग के थ्रू क्या बनेगा, गोनोजॉइड। गोनोजॉइड बनेगा तो गोनोजॉइड फर्दर फिर मेड्यूसा बर्ड्स बनाएगा बॉडी पे और फिर फर्दर रिप्रोडक्शन का मेड्यूसा बनाएगा और इस तरह मेड्यूसा फिर दोबारा से वही साइकिल शुरू कर देगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या है, प्लान्यूला जो है वो फीडिंग पोलिप बनाता है, ठीक है। फीडिंग मतलब गैस्ट्रोजॉइड प्रोड्यूस करता है, ठीक है। गैस्ट्रोजॉइड की आप यहाँ पे शेप देखें तो गैस्ट्रोजॉइड के पास क्या मौजूद है, टेंटिकल्स। अब बाकी अगर आप पॉलिप्स को देखें तो उनके पास टेंटिकल्स नहीं प्रेजेंट। इसका मतलब है कि ये, क्योंकि ये फीडिंग पॉलिप है, मतलब ये प्रे को पकड़ेगा, प्रे को इंटेंगल करने के लिए, पकड़ने के लिए, उसको पैरालाइज करने के लिए टेंटिकल्स का काम होता है। तो ये जो है सिर्फ इसी में मौजूद हैं because क्योंकि इसे ही ज़रूरत है, ठीक है, इसे ही फीडिंग करवानी है, इसे ही प्रे को पकड़ना है, तो इसे ज़रूरत है, ठीक है। तो इनके पास टेंटिकल्स होते हैं, ये माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म जो कि वाटर में होते हैं उनको पकड़ते हैं, ठीक है। उसके अलावा ये अपनी बॉडी के अराउंड जो है ये एक स्केलेटन स्क्रीट कर लेते हैं जो कि काइटिन और प्रोटीन का बना होता है, जिसको कहते हैं पेरीसार्क, ठीक है। Growth of an obelia colony तब होती है जब ग्रोथ obelia कॉलोनी की कब होगी, जब ये इसके ऊपर गैस्ट्रोजॉइड जो है ओरिजिनल पॉलिप इसके ऊपर कोई बड बनेगी, बड बनने से गोनोजॉइड बनेगा तो इसकी ग्रोथ होगी, ठीक है। तो उसके अलावा एक और चीज़ यहाँ पे जब सबस्ट्रेट के साथ ये कॉलोनी अटैच होती है, ठीक है, किसी भी सबस्ट्रेट, तो उसके ऊपर जैसे रूट हेयर्स ट्रीज़ की बात करें तो उनके साथ रूट हेयर्स होती हैं, तो उनके साथ भी रूट हेयर्स होती हैं, जो कि जिनका काम बेसिकली क्या होता है कि वो कॉलोनी को एंकर करती हैं, ठीक है। और फिर इस तरह से ब्रांचेज़ ऑफ कॉलोनीज़ जो हैं, कॉलोनी की ब्रांचेज़ जो हैं वो बनना शुरू हो जाती हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर हम गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी और बॉडी वॉल की बात करें तो इनके पास एक कॉन्टीन्यूस बॉडी वॉल और कॉन्टीन्यूस गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी होती है। मतलब अब देखें यहाँ पे मतलब ऐसी वेस्कुलर गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी होती है जो कि सारी कॉलोनी के पास कॉन्टीन्यूस होती है, क्योंकि फीडिंग इसने करनी है, इसने अंदर लेके जाना है, तो इसने खुराक जो है वो इधर भी देनी है, इसने इधर इस साइड इन, इनको भी देनी है, सबको देनी है इसने, क्योंकि इसी का काम है। तो they have continuous gastrovascular cavity जिसके ज़रिए जो जो भी फीडिंग मटेरियल होगा वो सब तक पहुंचेगा। उसके अलावा इनके पास बॉडी वॉल जो होती है वो भी कॉन्टीन्यूस होती है, ठीक है। उसके बाद गैस्ट्रोजॉइड की अगर बात करें तो they are the most common type of polyps. लेकिन obelia की कॉलोनी जब ग्रो करती है, मतलब obelia की कॉलोनी कब ग्रो करेगी, जब गैस्ट्रोजॉइड जो ओरिजिनल पॉलिप है उसके ऊपर कोई बड बनेगी। जब बड बनती है तो उससे गोनोजॉइड बनती है। फिर वो कॉलोनी कैसे ग्रो करती है, जब गोनोजॉइड के ऊपर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स बनते हैं, मेड्यूसा बड्स बनती हैं या पोलिप बड्स बनती हैं, तो तब कॉलोनी ग्रो करती है। अब नेक्स्ट जो है हमने गोनोजॉइड की बात कर ली थी, रिप्रोडक्टिव पोलिप होता है, ठीक है। इसके ऊपर जो है क्या होता है, इसके ऊपर कोई भी मेड्यूसा बर्ड्स बनना स्टॉक शुरू हो जाती हैं, ठीक है। अब मेड्यूसा बर्ड जब मेच्योर हो जाएंगी तो वो मेच्योर होने के बाद इस ये जो आप कह रहे हैं एक स्टॉक है, ठीक है, स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर है एक, आप कह सकते हैं जैसे ब्रांच होती है ना किसी ट्री की, तो ये एक ब्रांच है, एक स्टॉक है जिसके साथ ये मेड्यूसा बर्ड्स लगी हुई हैं। तो जब ये मेच्योर हो जाएंगी मेड्यूसा तो ये उस स्टॉक से सेपरेट हो जाएंगी। सेपरेट होने के बाद ये जो ओपनिंग है गोनोजॉइड की, यहाँ पे ये जो आउटर ओपनिंग होगी इससे बाहर निकल जाएंगे और ये फिर ओपन अप होके एक मेड्यूसा मेच्योर मेड्यूसा बन जाएगा। फिर ये मेड्यूसा जो है दोबारा से sexual reproduction करेगा और sexual reproduction के थ्रू फिर फर्दर जो है ये पोलिप्स बनाएगा। अब नेक्स्ट जो एनिमल है वो है Gonionemus. Gonionemus इज़ एक ऐसा एनिमल है जिसमें एक एक तो it is a marine animal, ठीक है। उसके बाद ये एक ऐसा है जिसमें मेड्यूसा स्टेज जो है वो डोमिनेट करती है, ठीक है, ज़्यादा मेड्यूसा मेड्यूसा स्टेज पाई जाती है इनमें। आप इनका स्ट्रक्चर भी यहाँ पे देखो तो दे आ, इनके जो जैसे जेली फिश टाइप स्ट्रक्चर होता है ना इनका, तो बिल्कुल वैसा ही इनका स्ट्रक्चर है। It lives in shallow marine waters, ये जो कम गहरा पानी जो है मेराइन वाटर जो है उसमें रहते हैं, ठीक है। इसके पास इसके अलावा इनके ये जो टेंटिकल्स हैं, ठीक है, इनके पास कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं, एडेसिव स्ट्रक्चर्स, जो कि इन्हें हेल्प करते हैं ताकि ये सी वीड्स जो समुंदर में वीड्स होती हैं, जड़ी बूटियाँ होती हैं, उनके साथ ये मतलब अडेयर कर जाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे एडेसिव पैड्स देख सकते हैं, इनका इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर होता है एडेसिव पैड्स का, ठीक है, और ये इनके टेंटिकल्स में मौजूद होते हैं जो कि इन्हें चिमटने में उन सी वीड्स के साथ हेल्प करते हैं। सबसे पहले इनके पास अब बात करते हैं, इनमें एक बॉर्डर स्ट्रक्चर है जो कि है velum. Velum is basically कि इनमें जो मार्जिन एक साइड होती है ना Gonionemus मेड्यूसा की एक साइड होती है, तो वो साइड जो है वो फोल्ड करना स्टार्ट कर देती है, थोड़ी आप कह सकते हैं इनवर्ड मूव करना स्टार्ट करती है, जिसकी वजह से एक शेल्फ लाइक लिप, एक लिप लाइक स्ट्रक्चर बनता है जिसको velum कहते हैं। अब इस velum का काम क्या है, ये जेट प्रोपल्जन क्रिएट करता है, मतलब क्योंकि इसका सरफेस एरिया जो है ये कम हो गया है, ठीक है, इसका सरफेस एरिया कम होने की वजह से ये क्या करेगा, ये जो वाटर जो है वो बाहर निकलेगा तो वो फोर्सफुली निकलेगा, बहुत स्मॉल सरफेस एरिया से जब वो निकलेगा तो बहुत ही फोर्सफुली निकलेगा, एक ये एक जेट प्रोपल्जन क्रिएट करेगा, ठीक है। जेट प्रोपल्जन इज बेसिकली जब वाटर फोर्सफुली एक साइड से निकलेगा तो वो एनिमल को मूव करने में ऑपोजिट साइड में, उसके नतीजे में एनिमल जो है वो ऑपोजिट साइड में मूव करता है बहुत ही तेज़ी से, ठीक है। तो ये कुछ एनिमल्स जो हैं वो जेट प्रोपल्जन इस्तेमाल करते हैं फॉर अपने प्री प्रीडेटर से भागने के लिए, ठीक है। उसके बाद सेकंड जो स्ट्रक्चर है उसको manubrium कहते हैं। manubrium जो है ये एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और इसमें यहाँ पे आप देखें ये manubrium है, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, इसके एंड पे माउथ प्रेजेंट होता है, माउथ होता है, और इसके बाद ये ये है गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। अब इनकी जो गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी है ये इस तरीके से फोर रेडियल कैनाल्स में आगे डिवाइड की हुई होती है, ठीक है, मतलब ये रेडियल कैनाल्स ही एक्चुअल इसकी गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी जो है, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी जो है वो फर्दर रेडियल कैनाल्स में डिवाइड की होती है, वो आगे फैल गई होती है, ठीक है। और ये रेडियल कैनाल्स जो हैं यहाँ पे आके मार्जिन ऑफ द मेड्यूसा पे आके यहाँ पे एक रिंग कैनाल होती है जो कि इनको कनेक्ट करती है, ठीक है। उसके बाद जो है encircling ring canal connects the radial canals at the margin of the medusa, वही बात है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है इनके पास नर्व नेट कौन सा मौजूद होता है, या नर्व सेल्स जो होते हैं, एक तो नर्व नेट है इनके पास, उसके बाद इनके पास नर्व सेल्स पाए जाते हैं नर्व रिंग की फॉर्म में, जो कि which is also present at the margin of the medusa, ठीक है। किनारे पे बिल्कुल जो है वो एक नर्व नेट भी, नर्व रिंग भी पाई जाती है, और नर्व रिंग जो है वो कोऑर्डिनेट करती हैं इन द स्विमिंग मूवमेंट्स, इनको स्विमिंग मूवमेंट्स में हेल्प करती है। उसके अलावा जो है वो सेंसरी स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं इनकी मेसोग्लिया में। जो mesoglea which jelly like layer present at the margin of the medusa between the epidermis and the gastrodermis, तो उसमें एक स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं सेंसरी स्ट्रक्चर्स जिनको कहते हैं स्टेटोसिस्ट्स। अब स्टेटोसिस्ट क्या होते हैं? Basically it is a sac, इस तरह से कुछ एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें एक कंक्रीट स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको स्टेटोलिथ कहते हैं, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट का होता है, ठीक है। अब इस स्टेटोलिस्ट स्टेटोलिथ का काम क्या होता है, ठीक है, जब भी Gonionemus, जब भी एनिमल मूव करेगा तो ये आ, ये जो है स्टेटोलिथ ये भी मूव करना स्टार्ट कर देगा, मतलब ये आगे पीछे मूव करेगा। तो ये बेसिकली इस तरीके से क्या होगा कि जो एक नर्व इम्पल्स जो है वो एक मैसेज जो है वो ब्रेन के एनिमल के पास जाएगा, उनके उनके नर्वस सिस्टम के पास जाएगा और वो उन्हें बताएगा कि स्विम मतलब बैलेंस कहाँ पे ख़राब हो रहा है। तो बेसिकली ये उन्हें जब बैलेंस ख़राब होता है या बैलेंस को मेंटेन करने में उनकी हेल्प करता है। तो इस नतीजे में एनिमल जो है वो अपना स्विमिंग बिहेवियर चेंज कर लेता है ताकि जो है वो उसका बैलेंस जो है वो वापस से सही हो जाए, ठीक है। एंड the gonads की बात करें तो गोनेड्स जो है वो यहाँ पे हैंग किए हुए होते हैं at the side of a radial canal, radial canal के साथ ही मतलब हैंग किए हुए होते हैं ओवरी। और ये इससे क्या होता है कि इस, ये डाइशियस होती हैं, डिफरेंट डाइशियस हैं, डिफरेंट एनिमल्स में स्पर्म्स होते हैं और एग्स डिफरेंट animals ले करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि ये अपने गैमेट्स होते हैं डायरेक्ट सी वाटर में ही ले करेंगे और वहीं पे फिर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगी, प्लान्यूला लार्वा जो है वो बनेगा और जो कि सबस्ट्रेट के साथ अटैच हो जाएगा और फिर फर्दर पॉलिप बन जाएगा। उसके बाद पॉलिप जो है वो बडिंग के ज़रिए सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने के बाद मेड्यूसा बना देगा। तो हम दोबारा से रिवाइज़ कर लेते हैं। इनके पास इनमें मेड्यूसा स्टेज जो है वो डोमिनेट करती है। इनके पास दो स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसको velum कहते हैं और manubrium कहते हैं। velum जो है उसका काम jet propulsion करना है, जबकि jet propulsion क्रिएट करना है, जबकि manubrium का जो है ये further gastrovascular cavity four radial canals में डिवाइड की होती है, जो कि रेडियल कनाल्स को रिंग कनाल जो है वो आपस में एक दूसरे के साथ अटैच करती है। उसके अलावा इनके पास नर्व सेल्स मौजूद होते हैं, नर्व रिंग मौजूद होती है जो कि स्विमिंग मूवमेंट्स में कोऑर्डिनेट करती है। मेसोग्लिया में स्टेटोसिस्ट पाए जाते हैं, सेंसरी स्ट्रक्चर्स, उसके अंदर स्टेटोलिथ पाया जाता है जो कि इनको बैलेंस मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। उसके अलावा गोनेड्स जो हैं यहीं पे हैंग के होते हैं at the at the end of the radial canal, ठीक है। और इस तरह ये अपनी एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है इनमें और वहीं पोलिप बनता है और फिर पोलिप फर्दर जो है वो बडिंग के थ्रू मेड्यूसा बनाता है।
तो अब बात करते हैं थर्ड एनिमल की, जिसका नाम है hydra. It is a common fresh water hydrozoan, जिसमें मेड्यूसा स्टेज जो है वो नहीं होता, जबकि इसमें सिर्फ और सिर्फ जो है वो पॉलिप स्टेज पाया जाता है। अब पॉलिप्स जो है ये बोथ से एसेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस करते हैं, ये फर्दर पॉलिप्स बनाएंगे थ्रू द बडिंग, और इसके अलावा ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूस भी करते हैं। ये इनमें एक्सेप्शनल केस है कि ये सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस करते हैं पॉलिप्स। अब इनमें होता कैसे है कि फॉर एग्जांपल ये एनिमल है, ठीक है, hydra है, hydra की जो इनमें टेस्टीज़ भी पाए जाते हैं, उसके अलावा ओवरीज़ भी। अब ये टेस्टीज़ और ओवरीज़ बनती हैं फ्रॉम द इंटरस्टिशियल सेल्स, ठीक है। अब जो टेस्टीज़ होती हैं वो नॉर्मली इनके अपर हाफ में पाई जाती हैं, जबकि ओवरीज़ जो हैं ये इनके लोअर हाफ में पाई जाती हैं। अब ये टेस्टीज़ है जो कि इनके अपर हाफ में प्रेजेंट है। Testes are formed from the mitotic division of certain epidermal cells, ठीक है। अब इन टेस्टीज़ में जो है वो मियोसिस होगी और मियोसिस होने के बाद जो है वो इनमें स्पर्म सेल्स बनेंगे। स्पर्म सेल्स जैसे ही स्पर्म्स बन जाएंगे, ठीक है, जब वो मैच्योर हो जाएंगे तो ये एक ओपनिंग यहाँ पे टेस्टीज़ में होगी जिसके थ्रू ये आउटर इन्वायरमेंट में चले जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा अगर ओवरीज़ की बात करें तो एक ओवरी में सिर्फ और सिर्फ एक ही एग बनता है, जबकि स्पर्म सेल्स एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, जबकि ओवरी जो है वो ओवरी में एग जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही बनता है। It is also formed from the division of interstitial cells, ठीक है। उसके बाद जब एग बन जाता है तो ये जो ओवरी के सेल्स होते हैं ये डिसइंटीग्रेट करना शुरू कर देते हैं, आ, मतलब आ, इनकी तोड़ फोड़ होना शुरू हो जाती है, टूट जाते हैं, ठीक है। जब टूट जाते हैं तो इनमें जो एग होता है, ठीक है, ये एग क्या करता है, ये एग यहीं पे अटैच होता है थ्रू द स्टॉक। मतलब फॉर एग्जांपल ये टूट गए हैं, ठीक है, तो अब इसने अटैच होना है एग ने, तो वो एक स्टॉक के ज़रिए इसी के साथ अटैच होता है, एक अटैच रहेगा इसके साथ, एपिडर्मिस के साथ ही, ठीक है। उसके अलावा इनमें यॉक जो होती है वो एग के अंदर, एग के सेल्स के अंदर इनकॉर्पोरेट की जाती है, मतलब उसके अंदर डाली जाती है थ्रू द गैस्ट्रोडर्मल सेल्स, जो कि गैस्ट्रोडर्म सेल्स जो होते हैं, जो गैस्ट्रोडर्म में मौजूद होते हैं, गैस्ट्रोडर्मिस में मौजूद होते हैं, वो इनके अंदर जो है वो यॉक डालेंगे। अब यॉक का काम क्या है कि वो नरिशमेंट प्रोवाइड करेगी जाइगोट को, जब फर्दर जो है वो फर्टिलाइजेशन हो जाएगी तो उसके बाद, ठीक है। उसके बाद ये स्टॉक के साथ जब अटैच होगा उसके बाद आउटर इन्वायरमेंट से स्पर्म आएगा और स्पर्म जो है ये इस एग को फर्टिलाइज़ करेगा। एग को फर्टिलाइजेशन जब हो जाएगी तो उसके बाद ये जो एपिथेलियल सेल्स होते हैं, एपिडर्मल सेल्स होते हैं, ये क्या करते हैं कि एक काइटिनियस शेल बना देते हैं, शेल अराउंड इसके अराउंड सक्रीट कर देते हैं, ठीक है। रेजिस्टेंट शेल होता है जो कि इसके अराउंड जो फर्टिलाइज्ड एग है इसके अराउंड बना देते हैं, ठीक है। तो ये इसके बाद ये पेरेंट्स की बॉडी से अलहदा हो जाता है, ठीक है। ये एक एम्ब्रियो, रेजिस्टेंट एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, जो कि जो आप कह सकते हैं कि ऐसा पीरियड, ऐसा टाइम पीरियड जो कि ऑटम का टाइम पीरियड होता है जिसमें जो है वो ये हैचिंग नहीं होती, तो उस पीरियड को वो सर्वाइव करता है और उसके बाद रेजिस्टेंट उस स्केलेटन की वजह से, उस शेल की वजह से उस पीरियड को सर्वाइव कर लेता है। उसके बाद जब जो है वो स्प्रिंग का पीरियड आता है तो उसमें हैचिंग होती है और हैच करने के बाद ये एक अडल्ट जो पोलिप है उसमें कन्वर्ट हो जाता है, वो बना लेता है, ठीक है। जैसे कि आप डायग्राम में भी देख सकते हैं कि इनके पास ये बडिंग हुई है इस साइड पे और दूसरी साइड पे इनकी लोअर हाफ में एक ओवरी बनी है, ठीक है। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात कि ये मोनोइशियस भी हो सकते हैं और डाइशियस भी हो सकते हैं। मोनोइशियस मतलब एक ही, जैसे ये इसकी एग्जांपल मैंने दी है कि, कि इनमें क्या होता है कि इनमें टेस्टीज़ ऊपर की तरफ होती हैं और ओवरी नीचे की तरफ, और एक ही एनिमल के ऊपर टेस्टीज़ भी होती हैं, ओवरीज भी होती हैं और फिर फर्टिलाइजेशन होती है। जबकि कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके में टेस्टीज सेपरेट ऑर्गेनिज्म में होती हैं, सेपरेट एनिमल में होती हैं और ओवरीज जो होती हैं वो सेपरेट में होती हैं और फिर जो इसका स्पर्म आके इसको फर्टिलाइज़ करता है और इस तरीके से अडल्ट बनता है, ठीक है। तो दोनों केसेस जो हैं वो हो सकते हैं इनमें। उसके यहाँ पे आपको ये प्रॉपरली नज़र तो नहीं आएगा, लेकिन आप कोशिश करें कि एक लाइफ साइकिल है hydra का, जिसमें आप देखें कि ये एक यंग पॉलिप है, ठीक है। यंग पॉलिप जो है वो बडिंग के थ्रू एक ये इसके ऊपर बड बनी है और बडिंग के थ्रू ये एक hydra जो है वो बन गया और इस साइड पे भी बड बनी है और बडिंग के थ्रू ये जो hydra दो बन गया, ठीक है। उसके अलावा इनके बाद नेक्स्ट क्या होगा कि ये जो है ये एक मेल है, ठीक है, ये डाइशियस की एग्जांपल दे रहे हैं यहाँ पे। तो इसमें क्या है कि इसके ऊपर टेस्टीज़ बनी है, टेस्टीज़ बनने के बाद यहाँ पे स्पर्म सेल्स बने हैं, ठीक है, आउटर इन्वायरमेंट में चले गए हैं। उसके बाद फर्दर जो है एग, तो इसमें एग्स, तो इसमें ओवरी बनेगी और इससे फर्दर जो है वो जो है एग बनेगा और एग को ये स्पर्म सेल्स आके फर्टिलाइज़ करेंगे। फर्टिलाइजेशन के बाद फिर फर्दर इनकैप्सुलेटेड एम्ब्रियो बन जाएगा, ठीक है। और फिर जब जो है वो स्प्रिंग का सीज़न आएगा तो उसमें ये यंग पॉलिप में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब जो हमारा लास्ट टॉपिक है, छोटा सा सब टॉपिक है classhydrozoa का, वो है order siphonophora के बारे में। Order Siphonophora is a order of class Hydrozoa जिसमें 100 अबव animals पाए जाते हैं और ये जो animals हैं ये लार्ज ओशनिक हाइड्रोजोन्स होते हैं, ठीक है। इसमें मेड्यूसॉइड animals भी आ जाते हैं, इसमें पोलिपॉइड animals जो होती हैं जिनके बॉडी फॉर्म्स मेड्यूसा और पोलिप दोनों हैं, वो दोनों animals इनमें पाए जाते हैं और कॉलोनीज़ बना के रहते हैं, ठीक है। अब इसमें जो पोलिप animals होते हैं ना, इनके डिफरेंट फंक्शंस होते हैं ना। एक पोलिप्स जो होंगे वो क्या करेंगे, जिनमें एक एक टाइप ऑफ पोलिप्स होते हैं dactylozoids होते हैं, आपको पता है इनका डिफेंस में वैसे फंक्शन होता है, ठीक है। ये सिंगल लॉन्ग टेंटिकल होता है इनके पास जिसके ऊपर नीडोसाइट स्ट्रक्चर्स लगे होते हैं, नीडोसाइट सेल्स लगे होते हैं जो which are basically stinging cells, ठीक है। तो ये प्रे को कैप्चर करते हैं, इनका काम प्रे को कैप्चर करना है। जबकि कुछ दूसरी टाइप्स के पॉलिप्स इनमें पाए जाते हैं इस order में, जिनका काम होता है प्रे को डाइजेस्ट करना, मतलब gastrozoids होते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो मीडियोसाइड इंडिविजुअल्स होते हैं उनका जो फंक्शन है इनमें वो एक तो गोनेड्स उनका फंक्शन है गोनेड्स बनाना, ठीक है। उसके अलावा डिफेंसिव स्ट्रक्चर बनाना, उसके अलावा स्विमिंग बेल्स बनाना, सैक फ्लोट्स बनाना, ऑयल फ्लोट्स बनाना, तो ये उनका काम है। तो तो ये मेड्यूसाइड इंडिविजुअल्स जो होते हैं ये उनका काम है ये चीज़ें बनाना। और डिफरेंट जो पॉलिप्स होते हैं, पॉलिप बॉडी फॉर्म में होती हैं, उनका डिफरेंट फंक्शन होता है। दोनों अपने अपने फंक्शन के लिए, दोनों बॉडी फॉर्म्स अपने अपने फंक्शन के लिए स्पेसिफिक होती हैं।